वाहे गुरु जी का खालसा, वाहे गुरु जी की फतेह। उत्साह, उल्लास और उमंग के पर्व बैसाखी की आप सबको हार्दिक शुभकामनाएं, लख लख बधाइयाँ। बैसाखी का पर्व खुशहाली और समृद्धि का प्रतीक पर्व है। ये पर्व धरती की उत्पादकता का उत्सव है। ये नववर्ष के शुभारंभ का दिन भी है। आज के दिन मैं आप सभी के सुख, समृद्धि, शांति की प्रार्थना करता हूँ। आज खालसा पंथ की सर्जना का भी दिवस है। आज के दिन गुरु गोबिंद सिंह जी ने आनंदपुर साहिब में एक ऐसी सेवाभावी कौम की नींव रखी जिसका इतिहास देश और धर्म की रक्षा के लिए कुर्बानियों से भरा है। देश पर जब भी कभी संकट आया, सिख भाइयों ने उस संकट का सामना करने में अग्रणी योगदान दिया है। पीड़ित मानवता की सेवा में सिख समाज सदैव आगे रहा है। आज के दिन मैं गुरु गोबिंद सिंह जी को वंदन करता हूं, नमन करता हूं। त्योहार की खुशियों के बीच में मैं भारत माता के उन वीर बेटे बेटियों को स्मरण करना चाहूँगा जिन्होंने जालियांवाला बाग में आज के दिन सर्वोच्च बलिदान दिया था। मित्रों, त्योहार हमारे लिए उत्साह, उमंग, मेलजोल के अवसर होते हैं। ये स्वाभाविक भी है कि हम अपनी खुशी को सबके साथ बांटना चाहते हैं, परंतु कोरोना के कारण हालत चिंताजनक है, जिसको देखते हुए मेरी आप सबसे प्रार्थना है, कोविड गाइडलाइन की पालना करते हुए हम उत्साह के साथ इस पर्व को मनाएं। आइए आज बैसाखी के इस पावन अवसर पर हम एक भारत श्रेष्ठ भारत के निर्माण को साकार करें और अन्नदाता इसी तरीके से सबल हो, मजबूत हो और हमें अन्न उत्पादन देते रहें, ऐसा हम सबको प्रयास करने की आवश्यकता है। और उन अन्नदाता को भी नमन करना है जिन्होंने धरती के अंदर अन्न पैदा करके हम सबकी सेवा भाव का काम किया है। आओ इस पर्व पर मैं आपको शुभकामनाएं देता हूं। जो बोले सो निहाल, सत श्री अकाल।